सुप्रीम कोर्ट में एससी एसटी आरक्षण के अंदर वर्गीकरण को लेकर कल आया फैसला, काफी ज्यादा अलग अलग प्रतिक्रिया लोगों की आ रही है। इस मामले में सबसे पहले चंद्रशेखर आजाद की प्रतिक्रिया आई। आज बीएसपी सुप्रीमो मायावती जी ने भी इस मामले में अपनी प्रतिक्रिया जाहिर की है। बीएसपी अध्यक्ष मायावती जी ने भी इस फैसले को गलत बताते हुए कहा कि सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के मामले में सरकार को और संसद को संज्ञान लेना चाहिए और इस मामले में एक बैठक बुलाकर इसका निदान है वो करना चाहिए। दूसरी तरफ आपको बता दें, बीएसपी अध्यक्ष मायावती जी ने साफ कर दिया कि ये किसी भी तरीके से उचित है वो नहीं ठहराया जा सकता। बीएसपी अध्यक्ष मायावती जी ने अपने सोशल मीडिया के हैंडल Twitter से एक ट्वीट पोस्ट करते हुए लिखा है, जो आप अपनी स्क्रीन पर लिख पा रहे हैं। उन्होंने लिखा, सामाजिक उत्पीड़न की तुलना में राजनीतिक उत्पीड़न कुछ भी नहीं है। क्या देश के खासकर करोड़ों दलित और आदिवासियों का जीवन द्वेष, भेदभाव मुक्त, आत्मसम्मान और स्वाभिमान का हो पाया है? अगर नहीं तो फिर जाति के आधार पर तोड़े और पिछड़े गए इन वर्गों के बीच आरक्षण का बंटवारा कितना उचित है? देश के एससी, एसटी व ओबीसी बहुजनों के प्रति कांग्रेस और भाजपा दोनों की पार्टियों का सरकार का रवैया हमेशा उदारवादी रहा है, सुधारवादी नहीं। ये इनके सामाजिक परिवर्तन व आर्थिक मुक्ति के पक्षधर नहीं है, वनका वरना इन लोगों के आरक्षण को संविधान की नौवीं अनुसूची में डालकर इसकी सुरक्षा जरूर की गई होती। ये बीएसपी अध्यक्ष मायावती जी ने अपने सोशल मीडिया के हैंडल Twitter से ट्वीट पोस्ट करते हुए लिखा कि बीजेपी हो या फिर कांग्रेस, दोनों ही एक साथ मिलकर यहां पर दलित और पिछड़े आदिवासियों के साथ खिलवाड़ करती है। उन्होंने कहा कि सरकार और चाहे दलितों के प्रति बीजेपी की रही हो या फिर कांग्रेस की, दोनों ही सरकारों के द्वारा लगातार आपको बताने की कोशिश की तो आरक्षण के अंदर खिलवाड़ करने की कोशिश की जाती है। बीएसपी अध्यक्ष मायावती जी ने कहा कि किसी भी तरीके से इन लोगों का दलित पिछड़े आदिवासियों के हित में कोई भी फैसला नहीं आता। अगर इनका होता तो ये इस आरक्षण को नौवीं अनुसूची में डालकर अभी तक इसको सुरक्षित कर पाते, लेकिन दोनों ही राजनीतिक दलों के द्वारा इसे सुरक्षित करने की कोई मंशा नजर।